हेलो दोस्तों, आज हम SSC CGL और CHSL 2021 में जो भी एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो भी अच्छे लेवल के क्वेश्चन थे, यानी कि जो ट्रिकी क्वेश्चन थे, उनका मैंने एक mock तैयार किया है। ये आपके 25 Reasoning के क्वेश्चन है जो आपके आने वाले जो भी एग्ज़ाम हैं, एसएससी के जो भी एग्ज़ाम है, चाहे एमटीएस हो या उसके बाद भी जो भी एग्ज़ाम आने वाले हैं, उसके लिए इंपॉर्टेंट है। आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, इससे आपको आइडिया होगा जो भी लेटेस्ट अभी टीसीएस ने एग्ज़ाम कराया था उसमें लेटेस्ट पैटर्न में जो क्वेश्चन मिले थे, क्योंकि Reasoning में आप सभी को पता है जिसने पेपर दिया होगा उसमें टाइम लग रहा है, तो अच्छे लेवल के क्वेश्चन आए, तो ये क्वेश्चन आपको इसमें मिलेंगे। आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप खुद से प्रैक्टिस कर सकते हैं, पॉज करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसकी PDF भी आपको मिल जाएगी, कैसे मिलेगी, कब मिलेगी वो मैं आगे आपको बताऊंगा। तो आप वीडियो को पूरा देखें और शेयर करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन जो है नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, आप पढ़ सकते हैं question. Select the number from among the given option that can replace the question mark in the following series. तो यहाँ पे हम देखते हैं, मैंने आपको बताया है जब भी आप नंबर सीरीज के क्वेश्चन करते हैं तो आप देखेंगे जो Reasoning में इंपॉर्टेंट है वो है आपका स्क्वायर आपको याद होनी चाहिए, क्यूब आपको याद होनी चाहिए। तो नंबर सीरीज में हम देखते हैं गैप देखते हैं, ठीक है, गैप से ही हम लॉजिक या कोई पैटर्न सोचते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं गैप क्या है। क्वेश्चन आपका है दस, बाईस, thirty five, forty, seventy two, forty. तो यहाँ पे अगर आप गैप देखें तो यहाँ पे आपको गैप नज़र आएगा, ये आपका प्लस बारह का गैप है। और नेक्स्ट में आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको प्लस तेरह दिखेगा और यहाँ पे आपको गैप दिखेगा प्लस फाइव। अब आप देखें यहाँ बढ़ रहा है फिर कम हो रहा है। और नेक्स्ट में आप गैप देखें यहाँ पे प्लस बत्तीस का है और नेक्स्ट में आप देखें यहाँ माइनस बत्तीस का है। तो अगर यहाँ पे आप देखें गैप देख के आप सोचेंगे कि ये क्वेश्चन गलत है क्योंकि एकदम बढ़ रहा है फिर घट रहा है, या आप दूसरा लॉजिक सोचेंगे। तो यहाँ पे देखें कितना अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, आसान क्वेश्चन है, बस आपको देखना है। तो डबल गैप भी आपको कभी कभार देखना पड़ता है और आप मोस्टली कई बार डबल गैप में आपका लॉजिक होता है, लेकिन यहाँ पे देख के ही कई लोग रुक जाते हैं। तो अब आप यहाँ पे डबल गैप देखें, अगर आपको डबल गैप दिखेगा तो ये प्लस वन का गैप है और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे माइनस एट का गैप है और यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको प्लस ट्वेंटी सेवन दिखेगा। और नेक्स्ट में आप देखें अगर बत्तीस से आपको माइनस बत्तीस जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस सिक्सटी फोर करना पड़ेगा, तभी आप माइनस बत्तीस मिलेगा। तो अब आपको इस गैप को देखते हुए आइडिया आ रहा होगा ये क्या है, क्यूब है। तो मैंने आपको बताया है स्क्वायर क्यूब हमेशा आपको ध्यान में रखना है। तो आप देखें यहाँ पे जो लॉजिक है ये क्या है, ये आप कहेंगे ये एक का क्यूब है और ये आपका माइनस दो का क्यूब है और ये आपका प्लस थ्री का क्यूब है और ये फिर से माइनस फोर का क्यूब है। तो अब यहाँ पे आप देखें यहाँ पे अब क्या आएगा, नेक्स्ट में जो गैप आएगा वो किसका आएगा, प्लस फाइव का क्यूब। और प्लस फाइव का क्यूब कितना होगा, प्लस वन ट्वेंटी फाइव होगा। और यहाँ से जो नेक्स्ट में यहाँ पे गैप आएगा वो कितना आना चाहिए, माइनस थर्टी टू टू में आप प्लस वन ट्वेंटी फाइव जोड़ेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, नाइन्टी थ्री। तो प्लस का नाइन्टी थ्री आएगा और प्लस का नाइन्टी थ्री आप यहाँ पे जोड़ेंगे चालीस में तो थ्री और नौ और चार कितना हो जाएगा, तेरह, ठीक है, तो 133 इसका आंसर आ जाएगा जो कि फर्स्ट ऑप्शन है। तो आपने देखा होगा, अगर आपने खुद से ट्राई किया होगा तो आपको टाइम लगा होगा ज़रूर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है तो आगे भी पूछा जा सकता है। कोई भी एग्जाम हो एसएससी का, आगे सीजीएल भी होगा, एमटीएस है, स्टेनो है या सीपीओ है या कोई भी Reasoning हो, तो आपको एक नया पैटर्न देखने को मिला होगा। पैटर्न आपने डबल गैप का इससे पहले भी किया होगा, लेकिन ये फिर भी आपको कई लोगों को नया लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, ये आपका कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं कोडिंग डिकोडिंग के भी इस बार अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं और एमटीएस में तो कोडिंग डिकोडिंग के पिछली बार भी तीन क्वेश्चन आए हुए थे। इस बार अगर लेवल बढ़ेगा तो इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आप इनकी प्रैक्टिस करें। अब यहाँ पे आप देखें रिफ्यूजल को क्या लिखा गया है। अगर मैं यहाँ पे रिफ्यूजल को लिखूँ R E F U S A L, ठीक है, इस टाइप में आपका टाइम लगता है, इसे आपका लिखा गया है। आप देखेंगे दो दस बारह तीन नौ दस तीन। अब आप देखें इसे कैसे करें। अगर आप देखते हैं आर की पोजीशन देखते हैं, हमें पोजीशन इसमें याद होनी चाहिए। मैं आपको बता दूं कि पोजीशन और अपोजिट आपको हमेशा याद होनी चाहिए, ठीक है, तभी आप इन टाइप के क्वेश्चन को जल्दी करेंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे आर की पोजीशन 18 होती है, लेकिन दो से उसका कोई संबंध नहीं है। आप क्रॉस में देखेंगे, तीन में देखेंगे तो आर से तीन में यहाँ भी आपको कोई संबंध नहीं दिखेगा, ठीक है। तो अब इस पैटर्न की आपने अगर प्रैक्टिस की होगी तभी आप इस लॉजिक को सोच सकते हैं, ठीक है। आपकी प्रैक्टिस होनी ज़रूरी है क्योंकि इस टाइप के कई क्वेश्चन आए हुए हैं। तो ये उसमें से एक क्वेश्चन है, मैं आपको बताऊं इसमें क्या किया गया है। तो इसमें जो लॉजिक है, फर्स्ट स्टेप ये है कि इनको अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में लिखा गया है। अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में मतलब कि सबसे छोटा, फिर जैसे ए है तो सबसे फिर ए के बाद क्या आएगा वो देखा गया। तो यहाँ पे मैं बताऊँ फर्स्ट स्टेप इसमें क्या है, अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में लिखा है। तो आप देखेंगे सबसे पहले ए आएगा, फिर उसके बाद आपका ई आएगा, फिर नेक्स्ट में एफ आएगा, फिर एल आएगा, फिर आर, फिर आपका एस, फिर यू, ठीक है। अब देखें इनकी पोजीशन क्या है। अब इनकी पोजीशन आप देखें, ए की पोजीशन एक है, पोजीशन लिख लीजिए, ई की फाइव है, एफ की आपका छः है और नेक्स्ट बारह है, फिर अट्ठारह, फिर आपकी उन्नीस और फिर इक्कीस। अब देखें लॉजिक क्या है। आप देखेंगे एक को डबल किया गया है, पाँच को डबल किया गया है और छः को आपका डबल किया गया है, और उसके बाद जो बारह है इनका डिजिट सम किया गया है, ठीक है। डिजिट सम यानी कि दो और एक का डिजिट सम तीन लिखा गया है, अट्ठारह का डिजिट सम आठ एक नौ लिखा गया है, और उन्नीस का एस की पोजीशन उन्नीस होती है, इसका डिजिट सम दस और यू की पोजीशन इक्कीस, इसका डिजिट सम तीन। तो आपको अब लॉजिक समझ में आ गया होगा। आप देख सकते हैं किस टाइप का लॉजिक पूछा गया है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में लिखना है। उसके बाद जो भी सिंगल डिजिट जिनकी पोजीशन होती है जिस अल्फ़ाबेट की, उसको तो डबल किया गया है, और जो डबल डिजिट होती है उसको डिजिट सम किया गया है, ठीक है। लॉजिक आपको क्लियर हो गया, समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे आप पोइट्री का भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे आपको पोइट्री का करके बताऊँ, P O E T R Y. तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में लिखना है। तो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर क्या होगा, सबसे पहले ई आएगा, फिर आपका ओ आएगा, फिर आप देखेंगे आपका पी आएगा, फिर आर, फिर टी, फिर वाई। अब इनकी पोजीशन सिंगल डिजिट वालों को डबल करना है। ई की पोजीशन पाँच होती है, तो आप देखेंगे इसको पाँच, पंद्रह, सोलह, अट्ठारह, बीस, पच्चीस। अब आप देखें क्या लिखा गया है, पाँच लिखा गया, ठीक है, पाँच है तो इसको डबल करना है सिंगल डिजिट दस, फिर इसकी जोड़ना है डबल डिजिट वालों को तो पाँच एक छः, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका छः लिखा गया है, दस के बाद छः, फिर आप देखें यहाँ सात है, फिर नौ है, फिर दो है, फिर सात है। तो इस तरीके से आपका लिखा गया। अब आपको यहाँ पे लॉजिक क्लियर होगा। आप प्रॉफिट का कर लीजिए। प्रॉफिट का हम कैसे करेंगे, P R O F I T. तो सबसे पहले क्या करना है, मैंने आपको बताया, आपको अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर स्टेप आपको याद रखना है। पहला alphabetic order F I O P R T, और इनकी पोजीशन छः है, नौ है, पंद्रह है। ये मैं आपको यहाँ पे लिख के समझाने के लिए लिख रहा हूँ, आपको एग्जाम में ऐसे लिखना नहीं है। आपको जैसे आपने देखा कि आपका इसमें लॉजिक आ गया है तो उसके बाद आपको सीधे उनकी पोजीशन का डबल करके देख लेना है, ठीक है। पंद्रह, सोलह, अट्ठारह, बीस। तो अब यहाँ पे देखिए छः को डबल करेंगे, सिंगल डिजिट है तो बारह हो जाएगा, नौ को डबल अट्ठारह, पंद्रह का डिजिट सम करेंगे तो पाँच एक छः, सोलह का डिजिट सम सात, अट्ठारह का आठ एक नौ और बीस का दो। तो आप देखें आपको ये आंसर दिख रहा है कहीं, बारह अट्ठारह छः सात नौ दो। तो आपको सेकेंड ऑप्शन दिखेगा, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। देख रहे होंगे कि अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर ऐसे ही क्वेश्चन एमटीएस में पूछे जा सकते हैं तो टाइम लगेगा, आप लेटेस्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। पैटर्न आपको सीखने को मिलेंगे। कोडिंग डिकोडिंग की मैं पूरी वीडियो, सारे क्वेश्चन की वीडियो भी ला चुका हूँ। CHSL और CGL में जो क्वेश्चन आए थे आप उन्हें भी देख सकते हैं, पैटर्न आपको नए पता चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका, इसे आप Reasoning सेट का क्वेश्चन बोल सकते हैं, नंबर सेट बोल सकते हैं, या एनालॉजी का टाइप भी बोल सकते हैं, सिमिलर सेट। बहुत सारे क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ। तो यहाँ पे देखें इसे आप कैसे करेंगे। मैंने आपको बताया है अगर आपके पास चौबीस दस तीन सौ बयानबे यहाँ पे दिया होता है, इसमें आपको रिलेशन ढूंढना होता है, वही रिलेशन आपको ऑप्शन से ढूंढना होता है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आपको कैसे करना, आप देखेंगे चौबीस और दस है, फिर तीन सौ बयानबे, यानी कि कहीं ना कहीं इन दोनों से हमें तीन सौ बयानबे बनाना है, ठीक है। तो तीन सौ बयानबे नंबर कैसे आएगा ये आपको सोचना है, या आप ऐसे कह सकते हैं फर्स्ट से दूसरा नंबर कैसे आएगा, दूसरे से तीसरा, इस तरीके से आप सोच सकते हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे, मैंने आपको बताया स्क्वायर आपको हमेशा ध्यान में रखना है। अब अगर आप चौबीस और दस का स्क्वायर करके ऐड करते हैं तो चौबीस का स्क्वायर ही तीन सौ बयानबे से ज़्यादा होता है, तो इस तरीके से नहीं होगा। उसके बाद आप ये देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पे जो लॉजिक है वो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। यहाँ पे आप देखें अगर आप चौबीस में से दस माइनस करते हैं तो आपके पास कितना आएगा, चौदह आएगा। उसका स्क्वायर करते हैं तो आपके पास वन नाइन्टी सिक्स आता है। अब देखें वन नाइन्टी सिक्स आ गया, तीन सौ बयानबे के लिए आप इसे डबल करेंगे, डबल करते हैं तो कितना होगा, दो छक्का बारह की दो एक, दो नम अट्ठारह और एक उन्नीस और एक दो एकम दो और एक तीन, तीन सौ बयानबे आ गया। तो आपने देखा स्क्वायर का कितना महत्व है। मैंने आपको बताया है Reasoning में आप स्क्वायर क्यूब हमेशा याद रखें, उससे रिलेटेड कहीं ना कहीं कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इस तरीके से क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा 392 इसका आंसर आ गया। अब आपको ऑप्शन देखना है। ऑप्शन कैसे देखेंगे, आपको क्या करना है, सबसे पहले माइनस करना है, यही स्टेप करना है। 21 में से 18 माइनस करेंगे तो आपके पास 3 आएगा, फिर 3 का स्क्वायर करेंगे, फिर डबल करेंगे तो 234 तो कभी नहीं आएगा, बहुत ही छोटा नंबर आएगा। अब आप सेकेंड ऑप्शन चेक करेंगे। सेकेंड ऑप्शन में आप चेक करेंगे 29 में से आप 18 माइनस करते तो आपके पास कितना आता है, तो आप देखेंगे 29 में से 18 आपके पास कितना है, 9 2 11, ठीक है। 11 का स्क्वायर कितना होता है 121, और 121 का डबल करते तो आपके पास दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो सौ बयालीस आ गया। तो आप देखें सेम पैटर्न में जो पैटर्न आपका यहाँ क्वेश्चन में पूछा था वही ऑप्शन में भी हमें मिल गया, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा होगा, इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे आप देखें ये आपका ऑड वन आउट का है। तो ऑड वन आउट में यहाँ पे पूछा गया four letter cluster have been given out of which three are alike in some manner and one is different, select the letter cluster that is different. तो आपको बताना है जो इसमें से डिफरेंट है। तो यहाँ पे आप देखें इसे आप किस तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले आपका जो भी लेटर से रिलेटेड होता है उसमें आपको इनकी पोजीशन मालूम होनी चाहिए। ठीक है, ये आपको पोजीशन मालूम होगी तभी आप इसे फास्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, पोजीशन लिख के देख लेते हैं, फिर उससे हम देखेंगे पोजीशन का जो गैप है उसमें सेम गैप तो नहीं है। अगर यहाँ पे आप पोजीशन लिखेंगे तो आप देखेंगे दो दस सोलह बाईस, ठीक है। नेक्स्ट में आप लिखेंगे पोजीशन तो यहाँ पे चार बारह अट्ठारह बीस। ये सारे जो क्वेश्चन है अच्छे क्वेश्चन है, यानी कि ट्रिकी क्वेश्चन है, थोड़ा सा टाइम ले सकते हैं आप, देख सकते हैं। ठीक है, इसमें आसान क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे, पूरा 25 क्वेश्चन का ये सेट है, तो आपको ज़रूर फ़ायदा ही मिलेगा। यहाँ पे आप देखेंगे आठ इलेवन थर्टीन और अट्ठारह, और यहाँ पे आप देखेंगे छः तेरह चौदह सत्रह। अब यहाँ पे आप लॉजिक देखें, अगर आप देखें दो से दस के बीच में छः का गैप है तो हर उसमें आप इसी तरीके से देखें, यहाँ देखेंगे चार से बारह के बीच में कितने का है, लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे आठ का गैप है। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखेंगे आठ से इलेवन यहाँ तीन का है और यहाँ सात का है, तो जो गैप है वो तो आपका बराबर नहीं है। अब आपको दूसरे तरीके से देखना, आप देख सकते हैं कहीं कोई अपोजिट तो नहीं है, तो यहाँ पे आपको अपोजिट भी नज़र नहीं आ रहा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखें जो लॉजिक है मैं आपको वो बता रहा हूँ। अगर आप देखें इन सब का जो भी पोजीशन है इनका अगर आप सम करते हैं तो आपको कितना नज़र आएगा, आप यहाँ पे देखेंगे आपको नज़र आएगा यहाँ पे फिफ्टी। ठीक है, फिफ्टी हो गया। ठीक है, नेक्स्ट में आप देखेंगे बारह अट्ठारह आपका कितना हो जाएगा तीस बीस पचास, यहाँ पे फिफ्टी फोर आ रहा है। नेक्स्ट में आप देखेंगे इसका सम करेंगे आप तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा, यहाँ भी आपका फिफ्टी आ रहा है।
ठीक है। नेक्स्ट में आप देखेंगे छः, चौदह, छः, बीस, तेरह और सत्रह, तीस, यहाँ भी फिफ्टी आ रहा है। तो अब आप देखें यहाँ से आपका फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ में जो भी आपके अल्फ़ाबेट दिए हैं उनकी जो पोजीशन का सम है वो आपका फिफ्टी है, जबकि सेकंड ऑप्शन में ऐसा नहीं है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन ऑड हो जाएगा, ठीक है। ऑड वन आउट में यही होता है, जो आपके तीन ऑप्शन होते हैं वो किसी ना किसी तरीके से समान होते हैं, उसमें कोई पैटर्न होता है और एक आपका ऑड होता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, ये आपका कोडिंग डिकोडिंग से इस टाइप की कोडिंग डिकोडिंग आती है। मैंने कोडिंग डिकोडिंग का आपका पूरे क्वेश्चन जो आए हुए हैं वो भी आपको कराए हुए हैं। तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपको पूछा गया है read the given information carefully and answer the question that follows, ठीक है। इसे आप कोडेड कोडेड ब्लड रिलेशन भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है, आपको ये दिया गया है, कोड करके दिया गया है, तो यहाँ पे आपको बताना है how is S related to N in the expression. तो मैंने यहाँ पे आपको बताया भी है जब क्वेश्चन कराए हैं कि इसमें आपका इनका जेंडर देख के भी क्वेश्चन हल होते हैं, जल्दी होते हैं, गैप आपको देखना पड़ता है, जनरेशन गैप, ठीक है, उससे भी आपका क्वेश्चन जल्दी सॉल्व होते हैं। तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे आप कैसे करेंगे। तो यहाँ पे बोला है एस रिलेटेड टू एन, तो एस आपका एस का एन से क्या संबंध है आपको बताना है। तो आपके पास ये एक्सप्रेशन दिया हुआ है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर एस का एन से पूछा है ना तो आप एस से एन तक ही इसे सॉल्व करें, ठीक है। आप इसको सॉल्व ना करें, आप एस से एन तक ही सॉल्व करें, आपका आंसर आ जाएगा। अब कैसे करना है, आप देखें S at the rate T लिखा है, तो एट द रेट का मतलब यहाँ देखें सन है, ठीक है, K is the son of D है, तो यहाँ पे S at the rate T का मतलब क्या हो जाएगा, जो एस है वो सन है किसका, टी का है। तो यहाँ पे आप बना लीजिए ये टी है और एस इसका सन है, तो एस यहाँ पे आ जाएगा। आप सन है तो इसे आप प्लस से दिखा सकते हैं, या आप चाहें तो इसको स्क्वायर से इस तरीके से दिखा सकते हैं, कोई भी आपका सिंबल हो सकता है। यहाँ पे सन हो गया, ठीक है, एस जो है टी का सन है। नेक्स्ट आप देखेंगे आपका ग्रेटर देन है, ठीक है, ग्रेटर देन का मतलब क्या है, आप सिर्फ ग्रेटर देन देखेंगे, इसका मतलब डॉटर है, तो यानी कि जो टी है वो आपका डॉटर है किसकी, एन की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एन की डॉटर है, तो यहाँ पे ये लग जाएगा। अब पूछा गया है how is S related to N, तो एस का एन से क्या संबंध है, तो आप देखें ऑप्शन देखें, आपका जेंडर गैप भी आप देख सकते हैं, भतीजा हो सकता है, अगर भतीजा होता तो एन जो होता वो यहीं होता, इसी जनरेशन में होता, जबकि वो आपका दो जनरेशन ऊपर है, ठीक है, तो दो जनरेशन ऊपर है एन, तो आप देख सकते हैं एस का एन से क्या संबंध होगा, यानी कि एस क्या है एन का आपको बताना है। दामाद हो सकता है, दामाद होता तो एक जनरेशन का गैप होता, ठीक है, एन को यहाँ पे होना चाहिए था, ठीक है। उसके बाद पुत्र हो सकता है, पुत्र में एक जनरेशन का गैप है, लेकिन यहाँ पे आप देखें दो जनरेशन का गैप है, एक यहाँ दिख रहा है एक यहाँ, तो आप देख भी सकते हैं एन एस जो है एन का क्या है, पोता, नाती, या आप इसे ग्रैंडसन बोल सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया आपको कैसे करना है, आपको जो पूछा गया है वहीं से वहीं तक एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है और सीधे आपको करना है, ठीक है। यहाँ पे तो सीधे सीधे दिख भी रहा है जनरेशन गैप, बाकी आप ऑप्शन से भी इसे कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे क्या क्वेश्चन है, select the option in which the given figure is embedded, यानी कि ये जो फिगर है ये इनमें से किस में दिया गया है। तो इन क्वेश्चन में वहाँ पे क्या होता है ना, वहाँ पे किस तरीके से क्वेश्चन होता है, वहाँ पे ऐसा होगा आधा क्वेश्चन ऊपर होगा आधा नीचे होगा। तो इसमें क्या होता है, टाइम लग जाता है, ठीक है। आप इसे कैसे करें, या तो आप फिगर को नोट कर लें तब देखें ऑप्शन को, या आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें किस तरीके से करेंगे, एग्जाम में कैसे आता है वो मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे आप देखेंगे ये फिगर किस में, आपको चार फिगर दिए गए हैं, तो यहाँ पे आपको ये रोटेट नहीं करना है, ठीक है। रोटेशन is not allowed, यानी कि जैसा यहाँ पे दिया गया वैसा ही ये फिगर इन ऑप्शन में होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखो किस ऑप्शन में होगा, आप खुद से पहले करें। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कौन से ऑप्शन में आपको नज़र आ रहा है। आप यहाँ देखेंगे तो ये आपका बना हुआ है यहाँ पे इस तरीके से ये है, और आप इसे नीचे देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से बना हुआ है, ठीक है। ये फिगर बना हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन में ये बन रहा है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, आसान क्वेश्चन है ये तो, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन तो आसान ही आते हैं, लेकिन जो क्वेश्चन आपके टफ आते हैं आप देख सकते हो, वो क्वेश्चन मैंने बता भी दिए हैं, उस उन क्वेश्चनों के मैंने टॉपिक वाइज वीडियो भी बना दिए हैं, आप उन्हें भी ज़रूर देखें। तो यहाँ पे आप देखें ये आपका वर्ड एनालॉजी का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आपको नॉलेज होनी ज़रूरी है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि क्या है वो, यानी कि आप इसे जीएस का क्वेश्चन भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखें select the option that is related to third word in the same way as the second word is related to the first word. तो यहाँ पे आपको बताना है फ्रांस का यूरो से जो संबंध है वही म्यांमार का भी होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं यूरो जो है फ्रांस की करेंसी है, तो म्यांमार की करेंसी क्या होगी ये आपको पता होना चाहिए। तो म्यांमार की करेंसी क्या है, यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, क्या जो है म्यांमार की करेंसी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका, तो इसे करें, यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया है, ये भी आसान क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया और कंक्लूजन दिया गया। तो यहाँ पे आप देखेंगे सम डॉग्स आर बुल्स दिया गया है, तो मैं आपको बताता हूँ ये आपके डॉग्स हैं, सम डॉग्स आर बुल्स, ठीक है, इस तरीके से दिया गया है। और नेक्स्ट आपका स्टेटमेंट है ऑल बुल्स आर डोंकीज, यानी कि जो सारे बुल्स हैं वो आपके क्या हैं, डोंकीज हैं, ठीक है, ये आपका डोंकीज आ जाएगा। अब यहाँ पे आप स्टेटमेंट देखें तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट है ऑल डॉग्स आर डोंकी, यानी कि जो भी डॉग्स हैं सारे वो डोंकी है। तो आपको यहाँ से दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, सम है, तो ये आपका पहला कंक्लूजन गलत हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखें सम डोंकीज आर डॉग्स, तो आप देख सकते हैं सम डोंकीज आर डॉग्स हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो दूसरा स्टेटमेंट सही हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक आपका आइदर और का भी केस आता है, वो कब आता है, जब आपका एलिमेंट तो सेम है, डॉग डोंकीज हैं, डोंकीज और डॉग्स है, लेकिन दोनों आपके कंक्लूजन जो होने चाहिए वो गलत होने चाहिए, ठीक है, वो केस तब आता है। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो आपका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें वेन डायग्राम का, ये भी आसान क्वेश्चन है, ठीक है, ये आसान क्वेश्चन ही आते हैं, जो टफ आते हैं वो मैं आपको बताते जाऊंगा आगे। आप देखें क्वेश्चन आपको आएंगे मिसिंग नंबर के आपको मिलेंगे।
तो यहाँ पे देखें क्या है, ओमेन मदर सिस्टर। तो यहाँ पे ओमेन मदर सिस्टर से आप कह सकते हैं जो मदर और सिस्टर होंगी वो दोनों जो होंगे वो ओमेन के अंदर ही आएंगी, ठीक है, वो दोनों जो हैं वो ओमेन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं जो सबसे बाहर आएगा वो आपका ओमेन आएगा, ठीक है, इस तरीके से आएगा। फिर आप ऑप्शन से एलिमिनेट कर सकते हैं अगर आपको आगे समझ में नहीं आ रहा है तो, यानी कि जो भी मदर और सिस्टर आनी चाहिए वो इसके अंदर आनी चाहिए। पहला ऑप्शन में ऐसा नहीं है, ये होगा नहीं। दूसरे ऑप्शन में नहीं है क्योंकि एक बाहर हो गया, दोनों अंदर आनी चाहिए, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन में भी ऐसा नहीं, ये होगा नहीं, बचा आपका थर्ड। आप इसे देख भी सकते हैं, अगर ये आपका मदर होगी तो कुछ मदर आपकी सिस्टर भी हो सकती हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आपका सिस्टर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके का फिगर बनेगा, कुछ मदर सिस्टर हो सकती हैं, कुछ सिस्टर जो होंगी वो मदर भी हो सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर जो हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, ये आपका कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। मैंने कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन ज़्यादा लिए हैं क्योंकि एमटीएस में आपके तीन क्वेश्चन तो पूछे गए हैं। तो यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे इसे किस तरीके से आप करेंगे सोचें। तो यहाँ पे लोअर को 186 लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे लोअर को क्या लिखा है, 186। अब देखें इस तरीके में हम क्या करते हैं, हमें इनकी पोजीशन तो याद होनी चाहिए क्योंकि हम पोजीशन के बिना इन्हें नहीं कर सकते हैं। अगर याद नहीं होंगी तो आपको टाइम लगेगा। अगर यहाँ पे आप देखना है, अगर आप लोअर की पोजीशन लिखते हैं, ठीक है, लोअर की आपकी पोजीशन क्या होती है, अगर आप देखेंगे एल की पोजीशन 12 है और उसके बाद आप देखेंगे आपकी ओ की 15, फिर आप देखेंगे 23, फिर आपके पास 5, फिर 18। तो यहाँ पे अगर आप पोजीशन का सम करते हैं, सम भी आपको जल्दी आना चाहिए, तो 73 आता है। अब 73 को 186 कैसे आएगा 73 से, तो 73 से 186 आपका दो तीन छः वन फोर्टी सिक्स आ रहा है, दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तीन से कर रहे हैं तो ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरीके से नहीं होता। दूसरा आप क्या होता है, आपको ये याद होना चाहिए, ठीक है, इस तरीके से ही हम करते हैं। अब दूसरा तरीका क्या होता है, अब इसका अपोजिट का सम आप देख सकते हैं। अब लोअर के अपोजिट का सम क्या होगा, यानी कि एल का अपोजिट क्या होता है, ओ, ओ का आपका पंद्रह होता है और ओ का अपोजिट एल होता है, यानी कि पोजीशन लिख रहा हूँ मैं बारह। डब्लू आपका, डब्लू का अपोजिट क्या होता है आपका डी होता है और डी की पोजीशन चार होती है। ई का अपोजिट we होता है, इसकी पोजीशन बाईस। आर की अपोजिट होता है आई, आई की पोजीशन नाइन। अब आप इसे ऐड करेंगे, ऐड करके यहाँ पे जो आएगा वो आपका कितना आएगा, सिक्सटी टू आएगा। अब देखो सिक्सटी टू से वन एट्टी सिक्स जाना है तो आप थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन दूनी छः, तीन छः अट्ठारह। तो यहाँ से आपका, यहाँ पे आपने इसे डिकोड कर दिया है लोअर को। अब ऐसे ही आप मलिस को डिकोड करके देखें सेम पैटर्न में। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको पहले क्या करना है, अपोजिट लिखना है। तो एम का अपोजिट क्या होता है, एन, यानी कि चौदह आप कह सकते हैं। यू का अपोजिट क्या होता है आपका, एफ, छः कह सकते हैं। फिर एल का अपोजिट ओ पंद्रह, फिर अट्ठारह हो जाएगा और एस का अपोजिट आपका एच होता है तो आठ, फिर उन्नीस। अब आप इसका सम करेंगे तो यहाँ पे आपका सम जो आ जाएगा वो आपका एट्टी आ जाएगा। अब एट्टी से तीन सौ बीस जाना है, अगर हम तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो तीन सौ बीस तो नहीं आएगा, दो सौ चालीस आएगा। अब तीन सौ बीस के लिए हमें यहाँ पे चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, आठ चक्को बत्तीस, बत्तीस का मतलब तीन सौ बीस आ गया, ठीक है। तो अब आप देखें यहाँ पे तो हमने तीन से किया, यहाँ पे चार से किया। अब क्या लॉजिक है, आप ऑप्शनल में किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो अब देखें यहाँ पे लॉजिक क्या है, ठीक है। यहाँ पे तीन से क्यों किया, आप अगर देखें यहाँ पे आपको एक दो तीन, तीन क्या दिख रहे हैं, कंसोनेंट दिख रहे हैं। तो यहाँ पे जो मल्टीप्लाई किया गया है वो किससे किया गया है, जितने उसमें कंसोनेंट है। समझ में आ गया। अब यहाँ पे M U L I S H में देखें, एम में एक कंसोनेंट, दो, आठ, तीन, चार, यहाँ पे चार कंसोनेंट है, इसलिए हमने चार से मल्टीप्लाई किया। ठीक है, समझ में आ गया, लॉजिक आपको क्लियर होगा, कैसे डिकोड किया ये समझ में आ गया। अब ऑप्शनल को करिए। ठीक है, ओ का अपोजिट आपको लिखना है, तो यहाँ पे बारह हो जाएगा, पी के के होता है इलेवन, सेवन होगा, फिर आपके पास अट्ठारह हो जाएगा, फिर आपके पास बारह, फिर तेरह, फिर ए का अपोजिट छब्बीस और एल का अपोजिट यहाँ पे फिर से पंद्रह। अब आप इसका सम करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, वन वन फोर। और अब मल्टीप्लाई किससे करना है, जितने इसमें क्या है कंसोनेंट है। तो आप देखें कितने कंसोनेंट है, एक दो तीन चार, चार हैं, तो इसे चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आपका चार सौ और चौ को छप्पन यानी कि चार सौ छप्पन आएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं अच्छे क्वेश्चन है ना, आपको भी टाइम लग रहा होगा, अगर आप खुद से पहले कर रहे होंगे तो आपको ज़रूर टाइम लग रहा होगा, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि पहले आप खुद से करें फिर देखें क्या सॉल्यूशन है। ठीक है, आपको लग जाएगा कि इस टाइप के क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका, इसे करिए। यहाँ पे क्या है, ठीक है, ये अर्थमेटिक REASONING का क्वेश्चन है। यहाँ पे दिया गया है जब संख्या x को उसकी अगली संख्या से गुणा किया जाता है तो गुणनफल बारह सौ साठ प्राप्त होता है। जब संख्या x को संख्या y से जोड़ा जाता है तो योगफल एक सौ छः प्राप्त होता है। संख्या y का मान ज्ञात करें। तो यहाँ पे संख्याओं को धनात्मक माने ये भी लिखा गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखें कि संख्या x को उसकी अगली संख्या, x की उसकी अगली संख्या क्या हो जाएगी, x प्लस वन होगी, तो इससे मल्टीप्लाई किया जाता है तो कितना आता है, बारह सौ साठ आता है। और नेक्स्ट आपका बोला गया है x प्लस वाई का जो सम है वो आपका कितना है, वो एक सौ छः है। तो अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, y की वैल्यू निकालनी है तो आप यहाँ से ऑप्शन लेके भी कर सकते हैं, ऑप्शन लेके ये आसान होगा। आप देखेंगे अगर आप y की वैल्यू इकहत्तर लेंगे, ठीक है, जैसे इकहत्तर लेंगे तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पैंतीस आ जाएगी, और फिर आप पैंतीस और छत्तीस को मल्टीप्लाई भी करेंगे तो बारह सौ साठ आएगा। इस तरीके से आप ऑप्शन से कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आप इसे द्विघात समीकरण बना के कर सकते हैं। आप देखें x x plus one equal to बारह सौ साठ ही है, तो यहाँ से आपका x x square plus x बारह सौ साठ ही यहाँ जाएगा तो माइनस बारह सौ साठ ही होगा, इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से आप फैक्टर निकाल लीजिए, तो फैक्टर क्या होंगे बारह सौ साठ के, पैंतीस और छत्तीस होंगे, तो ये x square minus thirty five x plus thirty six x हो जाएगा और ये आपका माइनस बारह सौ साठ हो जाएगा इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से आप फैक्टर ले लीजिए, ये एक्स एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पे कितना बचेगा, एक्स माइनस पैंतीस बचेगा, और यहाँ पे आप थर्टी सिक्स कॉमन लेंगे तो अंदर कितना बचेगा, एक्स माइनस पैंतीस। तो यहाँ से आपको पता है आपको क्या लेना है, तो धनात्मक मान लेना है, तो x प्लस छत्तीस तो लेंगे नहीं क्योंकि माइनस छत्तीस हो जाएगा, तो x माइनस थर्टी फाइव लेंगे। यहाँ से x की वैल्यू थर्टी फाइव आ गई और इस थर्टी फाइव को आप यहाँ रख लीजिए, thirty five plus y equal to एक सौ छः है, ये आपका बेसिक है। और यहाँ पे आपका यहाँ से कितना आ जाएगा, छः में से पाँच एक, दस में से सात, दस में से तीन सात, तो सेवेंटी वन इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। ठीक है, आप इसे ऑप्शन से कर सकते थे सीधे सीधे, पैंतीस और छत्तीस यहाँ पे आपके इसके फैक्टर आ जाते हैं, आप देख भी सकते हैं। पैंतीस और छत्तीस को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास बारह सौ साठ ही आएगा। ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं बारह सौ साठ ही कैसे आएगा, आप ये भी देख सकते हैं। अगर आप पैंतीस का स्क्वायर करेंगे तो आप देखेंगे वो बारह सौ साठ से कम आएगा, तो जो संख्या होगी वो यहीं पर होगी। इस तरीके से भी आप सोच सकते हैं। ठीक है, आप देखेंगे चालीस का स्क्वायर करते हैं तो चालीस इंटू चालीस, चार चक्को सोलह, सोलह सौ होता है, तो सोलह सौ से कम है तो आपका पैंतीस के आसपास की संख्या होगी। ठीक है, इस तरीके से आप सोच सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है एनालॉजी का क्वेश्चन है, नंबर एनालॉजी का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखें, यहाँ पे किस तरीके से आप करेंगे, आठ का छत्तीस से वही संबंध होना चाहिए, इसमें जो आपका पैटर्न होना चाहिए सेम पैटर्न आपका बारह में होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे आप सोचें यहाँ पे क्या लॉजिक होगा। सबसे पहले मैं आपको इसमें बताऊँ, मैं दो तरीके से इसे बताऊँगा कि सोचने के तरीके अलग अलग हो सकते हैं हर हर क्वेश्चन में, लेकिन आपका आंसर वही होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने जैसे आपको बताया है कि आपको हमेशा स्क्वायर को देख के आपको करना है, स्क्वायर से कई आंसर हो सकते हैं। अगर आप देखें आठ का स्क्वायर करते हैं तो आठ का स्क्वायर आपके पास कितना होता है, आपका चौंसठ होता है, और चौंसठ में आप वही संख्या आठ ऐड कर देते हैं तो आपके पास कितना आ जाता है, तो सेवेंटी टू आता है। लेकिन हमें छत्तीस चाहिए तो छत्तीस के लिए इसका हाफ करना पड़ेगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो सेम हम यहाँ भी करेंगे, सेम पैटर्न में यहाँ भी करेंगे, बारह का स्क्वायर करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, वन फोर्टी फोर आएगा। और यहाँ पे हमने आठ जोड़ा तो यहाँ पर भी हम क्या जोड़ेंगे, बारह, तो बारह जोड़ देंगे तो कितना आएगा, चार दो छः, चार एक, चार दो छः, चार एक पाँच और ये एक, ठीक है, एक सौ छप्पन आएगा। तो एक सौ छप्पन का हाफ करेंगे तो दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, तो सेवेंटी एट इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन फोर है। ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हैं। अब एक तरीका और है, आप देखें, आप अगर छत्तीस चाहिए तो आप मल्टीप्लाई ही करेंगे। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, आठ को चार से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ चक्को बत्तीस आया। अब बत्तीस में छत्तीस के लिए आपको यहाँ पे कितना जोड़ना पड़ेगा, चार, तो चार जोड़ेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ गया। अब आप देखें कि चार से क्यों मल्टीप्लाई किया, आठ का आधा चार हुआ और फिर वही चार हमने यहाँ पे ऐड कर दिया। ठीक है, तो सेम हम यहाँ भी करेंगे, बारह का आधा कितना होगा, छः होगा, छः से मल्टीप्लाई करेंगे बरछक बहत्तर, और यहाँ पे यही छः जोड़ देंगे तो यहाँ से भी आपका आंसर क्या आ जाएगा, सेवेंटी एट आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं, आप दोनों तरीके से मैं किसी भी तरीके से सोच सकते हैं या कोई आपका अपना तरीका भी हो सकता है। तो इसका आंसर जो आएगा वो क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
अब आप इसे देखें मिसिंग नंबर का, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, आप इसे सॉल्व करें, ट्राई करें। आप देख सकते हैं जो भी क्वेश्चन आ रहे होंगे थोड़ा सा टाइम टेकिंग क्वेश्चन है, ठीक है, आप कर सकते हैं इसे, प्रैक्टिस करेंगे तो तभी होगा। अब आप ये नहीं कह सकते कि एग्जाम में हम कैसे करेंगे, एग्जाम में करने के ही पैसे हैं, लॉजिक सोचने के ही पैसे हैं, इसलिए तो आदमी पैटर्न प्रैक्टिस करता है इतने ताकि वो एग्ज़ाम में सोच पाए, क्योंकि वहाँ पर टाइम कम होता है और करना आपको ही पड़ेगा, एग्ज़ाम आपको निकालना है तो आपको सीखना तो पड़ेगा ही, चाहे टफ पूछें या आसान पूछें। तो यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पे जो लॉजिक होता है ना वो आपको या तो रो में होगा या कॉलम में होगा। अब आप किस तरीके से देखें, कई तरीके हैं। यहाँ पे आप देखें बीच में 50 है और नीचे इसके साइड में 13 और 8 है, ठीक है, हम रो में देख रहे हैं। तो आप देखें कि इन दोनों से 13 और 8 से कहीं ना कहीं बीच वाला आ सकता है, किस तरीके से आएगा उसे आपको देखना है। तो यहाँ पे जो लॉजिक है मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे कैसे करेंगे, ठीक है। पहला लॉजिक, मुझे यहाँ पे दो लॉजिक समझ में आ रहे हैं, ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा, आप अपने तरीके से भी सोच सकते हैं। तो यहाँ पे आप, आप देखेंगे, अगर आप रो में, पहली रो में हम देखते हैं, अगर आप 13 को 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास कितना आएगा, 26 आएगा, ठीक है, और प्लस 8 को 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 24। तो यहाँ पे आप देखेंगे 26 प्लस 24 को ऐड करते हैं तो आपके पास कितना आता है, बीच वाला नंबर 50 आ रहा है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो सेम पैटर्न में हम यहाँ भी करेंगे, तो 12 को 2 से मल्टीप्लाई करना है, सेम पैटर्न, ठीक है, जो हमने इससे ऊपर वाली रो में किया, और आपको 5 को 3 से, तो आप देखें यहाँ पे कितना आएगा, 12 दूनी 24, 5 तिया 15, तो यहाँ पे आप देखें 5 4 9 2 1 3, बीच वाला नंबर आ गया 39। तो आप देखें सेम पैटर्न से दोनों रो में आपका आंसर आ गया। तो आप थर्ड रो को करेंगे, तो यहाँ पे पहला 15 को 2 से करना है। अब क्वेश्चन मार्क की जगह आप एक्स मान लीजिए या ऑप्शन से करेंगे, ज़्यादा बेटर होगा, आसानी से आएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको बताने के लिए एक्स मान रहा हूँ, तो यहाँ पे एक्स मान लीजिए क्वेश्चन मार्क की जगह, तो प्लस एक्स को आप 3 से करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, तीस प्लस तीन एक्स, और ये आपका कितना आना चाहिए बीच वाले के बराबर में 51। तो यहाँ पे आप देखें थ्री एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, 21 होगा, और एक्स इक्वल टू सेवन होगा। तो आप इस तरीके से सोच सकते हैं, यहाँ से आपका आंसर क्या आ जाएगा, 7 आ जाएगा, ठीक है। अब दूसरा तरीका क्या हो सकता है आप उसे देखें, ठीक है, यहाँ पे कैसे किया। अब मैंने देखा कि बीच में मुझे 50 चाहिए, तो मैंने क्या किया, 13 प्लस 8 को ऐड किया, ठीक है, फर्स्ट रो में ही मैं बात कर रहा हूँ, रो में लॉजिक बता रहा हूँ। 13 प्लस 8 को ऐड किया, दूसरा लॉजिक है, तो मेरे पास क्या आ गया, 13 प्लस 8 को ऐड किया तो मेरे पास 21 आ गया। लेकिन अब मुझे 50 चाहिए, तो 50 जाने के लिए मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो मैंने मल्टीप्लाई किया 2 से, 42, और 42 में मैंने कितना जोड़ दिया, यही तीसरा नंबर जो था 8, ये जोड़ दिया, तो ये कितना आ गया, 42 और 8 50 आ गया। समझ में आ रहा है किस तरीके से किया, मैंने 13 और 8 को जोड़ा, उसका डबल किया और उसमें वही थर्ड नंबर जो था वो ऐड कर दिया। अब यही लॉजिक जो है आपको हर रो में करना होगा, समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे आप देखें 12 प्लस 5 को आपने ऐड किया तो आपके पास कितना आया, 17 आया, 17 का डबल कर दिया 34 आया, और 34 में हमने क्या ऐड किया, यहाँ 8 किया था ये वाला नंबर, यहाँ हम 5 ऐड करेंगे।
तो पाँच ऐड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, थर्टी नाइन आ गया। ठीक है, समझ में आ गया कैसे किया। अब आप थर्ड रो में कर लीजिए, पंद्रह में हम यहाँ पे एक्स जोड़ेंगे, यहाँ पे एक्स मान लीजिए, या आप ऑप्शन देखें, अगर आपका आंसर सात होगा तो पंद्रह में सात जोड़ेंगे तो बाईस आएगा, बाईस का आप दुगना करेंगे चौवालीस आएगा, चौवालीस में सात जोड़ेंगे तो फिर से इक्यावन आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। मैं इसे करके बताता हूँ। पंद्रह में आपने एक्स जोड़ा तो आपका कितना है, पंद्रह प्लस एक्स, इसका डबल किया और इसमें आपने एक्स ही ऐड कर दिया तो आपके पास कितना आना चाहिए, फिफ्टी वन। तो इसे करेंगे तो थर्टी प्लस थ्री एक्स हो जाएगा, ये आपकी इक्वेशन बन जाएगी three x equal to fifty one. यहाँ से एक्स इक्वल टू आपका क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। तो आपने देखा, आप इस तरीके से सोचें या इस तरीके से सोचें, आपका आंसर क्या आ रहा है, सेवन आ रहा है। तो फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर होगा। ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको, अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करते जाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखें आपका फिर से Reasoning सेट का क्वेश्चन है, इसे देखें तो यहाँ पे मैं आपको लॉजिक बताऊँ आपको किस तरीके से सोचना। आप फिर से देखें, यहाँ चार है, यहाँ पाँच है, यानी कि छोटे नंबर है और बीच में बड़ा नंबर है, तो कैसे आएगा, स्क्वायर करके आ सकता है या एक का स्क्वायर एक का क्यूब करके आ सकता है। ठीक है, इस तरीके से आपको सोचना है। अब यहाँ पे आप देखें, अगर चार का स्क्वायर आप करते हैं सोलह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस करते तो फोर्टी वन आता है, लेकिन फोर्टी वन छोटा है, इसको डबल ट्रिपल चौपल करेंगे तब जाके कहीं ना कहीं दो सौ बयासी आएगा। तो यहाँ पे आप दूसरा सोच सकते हैं, एक का स्क्वायर करके देखें और एक का क्यूब करके देखें। तो यहाँ पे अगर मैं चार का स्क्वायर करता हूँ और पाँच का क्यूब करता हूँ तो मेरे पास कितना आएगा, सोलह प्लस एक सौ पच्चीस, और सोलह प्लस एक सौ पच्चीस कितना होता है, वन फोर्टी वन। अब देखो two eighty two one forty one के नज़दीक है। अगर आप इसे सीधे डबल कर देते हैं ना तो आपको दो एकम दो, दो चक्को आठ, दो एकम दो, दो सौ बयासी मिल गया। ठीक है, बीच वाला नंबर मिल गया। कैसे मिला आपने देखा, स्क्वायर ऑफ क्यूब का आप इंपॉर्टेंस देख रहे होंगे, किस तरीके से आपको सोचना है, आपको प्रैक्टिस इसी तरीके से करनी है। अब आप यहाँ पे फर्स्ट को करेंगे, तीन का स्क्वायर नौ, छः का दो सौ सोलह, दो सौ सोलह और नौ आप जोड़ेंगे और उसके बाद फिर डबल करेंगे तो चार सौ पाँच आपका नहीं आएगा, तो ये आपका ऑप्शन होगा नहीं। ठीक है, समझ में आ रहा है। फिर आप दूसरा ऑप्शन करेंगे तो यहाँ पे दो का स्क्वायर आपके पास चार आएगा, चार का क्यूब चौंसठ और चार अड़सठ, फिर डबल करेंगे तो चौरासी से तो बहुत ज़्यादा होगा, तो ये भी होगा नहीं इस लॉजिक के अनुसार। अब इसे करेंगे, आप देंगे सात का स्क्वायर करते हैं, तीन का क्यूब करते हैं, तो यहाँ पे सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन प्लस तीन का क्यूब ट्वेंटी सेवन और इसको ऐड करेंगे तो आपके पास सेवेंटी सिक्स आ जाएगा। सेवेंटी सिक्स का डबल करेंगे तो आप देंगे डेढ़ सौ, वन फिफ्टी टू आ गया, तो बीच वाला नंबर आ गया। सेम पैटर्न में आया, जिस पैटर्न में हमने यहाँ पे निकाला वही पैटर्न में आ गया, तो आपका आंसर क्या होगा, थर्ड ऑप्शन होगा। ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको, अच्छे क्वेश्चन लग रहे होंगे। ठीक है, पीडीएफ मैं ट्राई करूँगा पीडीएफ में आपको देने की, किस तरीके से दूंगा मैं आपको। ठीक है, आप इसको रिस्पॉन्स अच्छा करें। ठीक है, टेलीग्राम में मैं आपको पीडीएफ दूंगा और आपका शाम तक या कल सुबह तक इसकी पीडीएफ आ जाएगी, लेकिन आपको रिस्पॉन्स मिलते रहना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखें, इसमें आपको ट्रायंगल बताने हैं, तो ये आपका यहाँ पे आपको ट्रिक्स पता होनी चाहिए, मैंने आपको बताई है। तो आपको ये फिगर दिख रहा होगा, यहाँ पे मैं इसका सॉल्यूशन बता देता हूँ। जैसे आपका ये फिगर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है, ये ये फिगर आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो इसमें कितने ट्रायंगल होते हैं आपको पहले से पता होना चाहिए, ठीक है। ये ट्रिक्स मैंने बताई हैं, इसमें आपको पता होना चाहिए कि इसमें कितने ट्रायंगल होते हैं, सोलह ट्रायंगल होते हैं। तो सोलह तो आपने गिन लिए, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, ट्रिक होती हैं, ठीक है, आसान सी ट्रिक है, वो बताई है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखें कि इतना हमें बन गया। अब यहाँ तो आपके कोई ट्रायंगल नहीं बन रहे हैं, ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं कोई भी ट्रायंगल नहीं बन रहे, इससे कोई मतलब नहीं। अब आप देखें यहाँ पर जब एक ये लाइन यहाँ पर हम डाल रहे हैं ना, तो आप देखें इस लाइन के डलते ही कितने ट्रायंगल बन रहे हैं। ये लाइन यहाँ तक पहुँची तो एक ट्रायंगल ये बना, एक ट्रायंगल ये बना, और यहाँ तक पहुँची तो एक ये बना, एक ये बना, और एक ट्रायंगल आपके दो ये बन गए। देखो एक ये बन रहा है, ये नज़र आ रहा है, और एक ऐसे ही ये बन गया इस ट्रायंगल के इस लाइन के आते ही। तो टोटल कितने ट्रायंगल बने यहाँ पे, छः। तो छः यहाँ बन गए, और यही लाइन यहाँ पर भी दी गई है इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो छः आपके यहाँ बन गए, छः यहाँ बने, छः यहाँ। तो आप देखें सोलह छः बाईस छः अट्ठाईस, तो टोटल कितने ट्रायंगल हो जाएंगे, अट्ठाईस। आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन, ठीक है। समझ में आ गया किस तरीके से करना है। यहाँ पे आपको ट्रिक मालूम होनी चाहिए, नहीं तो आप ऐड करेंगे तो कहीं ना कहीं एक ट्रायंगल आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। कैसे करना है वो भी मैंने आपको बता दिया, दिखा दिया कि आप यहाँ पे लाइन डालना है तो आप देखते जाएँ कितने ट्रायंगल बढ़ते रह रहे हैं। समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, फिर से आप कह सकते हैं वर्ड एनालॉजी का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखें किक फुटबॉल और बैक स्ट्रोक का क्या होगा। तो आप कह सकते हैं किक जो है फुटबॉल का एक टर्म है, ठीक है, फुटबॉल में किक का यूज किया जाता है, ठीक है। तो वैसे ही बैक स्ट्रोक किसका टर्म है आपको बताना है, कौन से गेम का है ये भी आप देख लें, ठीक है। सारे टर्म देख लें, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और Reasoning में भी आपके पूछे जा रहे हैं। तो यह जो बैक स्ट्रोक है ये किसका है, इसका आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन, स्विमिंग से रिलेटेड है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका मिरर इमेज का, ये तो आसान सा होता है, इसे आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखें पी है तो पी सबसे पहले पी बनेगा और किस तरीके से बनेगा, इस तरीके से बनेगा। तो यहाँ पे देखिए जिस ऑप्शन में नहीं है वो आपका आंसर नहीं होगा, तो आपको थर्ड ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, थर्ड ऑप्शन में ये नहीं है, उल्टा है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। उसके बाद ऑप्शन से आप इसे एलिमिनेट कर सकते हैं। फिर देखें ए तो सब में सेम है और डब्लू जो है आपका डब्लू जो है ऐसा ही बनेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देखें डब्लू यहाँ पे उल्टा हो गया, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। उसके बाद देखें एम तो सही है, लेकिन एफ कैसा बनेगा, एफ जब मिरर इमेज बनेगी तो इस तरीके से बनेगा, लेकिन आप देखें फर्स्ट ऑप्शन में ये उल्टा हो गया है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। आपका आंसर जो हो जाएगा आपका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे एलिमिनेट करके ऑप्शन को आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे, ठीक है, पेपर कटिंग का है। तो यहाँ पे आप देखें किस तरीके से बनेगा। यहाँ भी आप ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे तो आपको जल्दी आप करेंगे। अब आप देखें जब ये यहाँ को तीर लगाए ना इस तरीके से, तो यानी कि जो यहाँ पर चीज़ है इसको आपको यहाँ को पलटाना है, यानी यहाँ, यहाँ को रिवर्स करना है। तो अब यहाँ पे देखें आप इस तरीके से बना हुआ है, ये आपका इस तरीके से बना हुआ है, इसके नीचे आपका ये है, ठीक है। जब ये यहाँ को जाएगा तो ये किस तरीके से होगा आप देखेंगे यहाँ पे ये ऐसे बन जाएगा, ऐसे, और इसके नीचे ये आएगा। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन देखेंगे ना, तो ऑप्शन आप देखें यहाँ पे बाहर की तरफ है, ठीक है, और ये देखें ये नीचे को है इसका, जबकि यहाँ ऊपर को बनना चाहिए, तो ये आपका होगा नहीं फर्स्ट ऑप्शन। सेकेंड ऑप्शन देखें यहाँ पे तो आमने सामने है, जबकि ऐसा है एक ही साइड को होनी चाहिए, ठीक है, जैसा मैंने आपको बताया, तो यहाँ पे ये भी आपका होगा नहीं सेकेंड ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन हो सकता है और फोर्थ ऑप्शन तो आपका होगा नहीं। यहाँ पे देखो कैसे बन रहा है फिगर, आपका ऐसे बनना चाहिए, तो अंदर, फिर उसके बाद जब ये ऊपर बनेगा इसी का अपोजिट बन जाएगा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, बस आपको देखना है किस तरीके से बन रहा है, और सबसे आसान तरीका इनका यही होता है, आप इसमें ऑप्शन एलिमिनेट करें, ठीक है, ऑप्शन एलिमिनेट करके आपको आसानी से क्वेश्चन हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डाइस से, तो यहाँ पे आपको बताना है ई का अपोजिट फेस में क्या होगा, ठीक है। तो आप देखें अगर आप इन दोनों को कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे आप देखें कॉमन क्या है, कॉमन आपको सी दिखेगा। अब आप सी को या तो क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं तो यहाँ भी आप सी को क्लॉकवाइज ही घुमाएंगे, या एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं तो दोनों डाइस को एंटी क्लॉकवाइज ही आप घुमाएंगे। तो यहाँ पे आप देखें अगर हम क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो सबसे पहले सी आएगा, सी के बाद आपका ई आएगा, ई के बाद आपका बी आएगा। तो सेम हम इस डाइस में भी करेंगे, तो सबसे पहले आपका सी आएगा जो कॉमन है, उसके बाद एफ आएगा और एफ के बाद आपका डी आएगा। तो यहाँ पे ई का अपोजिट क्या है, एफ है, यही आपसे पूछा गया, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये तो आसान का आसान सा क्वेश्चन है, इंग्लिश डिक्शनरी में आपको बताना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले फोर आ रहा है, उसके बाद आप देखेंगे थर्ड आपका यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, थर्ड के बाद आपको फर्स्ट नज़र आएगा और फोर थ्री वन आपका फर्स्ट ऑप्शन में है। पूरे चेक करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ऐसे ही आप करें और ऑप्शन में आप अपनी नज़र हमेशा बनाएं, ठीक है। यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन, ये आसान सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो यहाँ पे आपको बताना है in the Venn diagram given below if hexagon represent farmer, जो हेक्सागन है ये आपका फार्मर को दिखा रहा है, ठीक है, फार्मर्स को दिखा रहा है, और ट्रायंगल जो है ये आपका विलेजर को दिखा रहा है, ठीक है, विलेजर को दिखा रहा है, और जो स्क्वायर है वो आपका बेनिफिशरीज को दिखा रहा है, ठीक है, स्क्वायर। तो यहाँ पे आपको बताना है then how many farmers are there who are villagers and beneficiaries also, यानी कि कितने फार्मर है जो विलेजर और बेनिफिशरी दोनों हैं। तो आप ऑप्शन देखेंगे आपका यहाँ पे 18 का भी आंसर हो सकता है, नहीं, क्योंकि आपको फार्मर सेलेक्ट करना है, जबकि 18 जो है स्क्वायर है, जो भी फार्मर आपका जो भी आंसर होगा वो आपका ये जो हेक्सागन है इसमें से ही होगा, यानी कि 5 9 14 में से एक होगा। तो यहाँ पे 11 भी नहीं हो सकता, 18 भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पे आपको बताया बताना है वो फार्मर जो विलेजर भी हैं बेनिफिशरीज भी हैं। तो आप देखें यहाँ पे 5 जो है ये आपका फार्मर भी है, हेक्सागन के अंदर आ रहे हैं, और आपका ट्रायंगल के अंदर आ रहे हैं विलेजर भी हैं, और आपका स्क्वायर के अंदर आ रहे हैं तो बेनिफिशरीज भी हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन। 9 नहीं हो सकता क्योंकि 9 में आपका क्या है, 9 वाले जो हैं वो विलेजर नहीं है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये आपका स्क्वायर के अंदर आ रहे हैं, ट्रायंगल के अंदर नहीं आ रहे। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन 5 हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये आपका है रिपीटेड सीरीज का। तो रिपीटेड सीरीज के क्वेश्चन मैंने बताए हैं आपको कैसे करने हैं, आप उन्हें ज़रूर देखें किस तरीके से करने हैं। तो मैंने यहाँ पे आपको बताया है कि आपको जितने अल्फ़ाबेट हैं इनका ग्रुप बनाना है, यानी कि ग्रुपिंग करनी है। किस तरीके से करना है, दो तरीके से आप इसे कर सकते हैं। पहला तरीका यह है, या तो आप हर ऑप्शन को पुट करें और देखें कौन सी सीरीज़ रिपीट हो रही है। रिपीटेड सीरीज़ का मतलब ही यही होता है कि आपका एक ग्रुप होगा वो आपका रिपीट हो रहा होगा। कभी एक ग्रुप हो सकता है या दो ग्रुप होते हैं, वो आपके अल्टरनेटिवली रिपीट होते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं। तो आपको ग्रुप बनाना है। सबसे पहले ग्रुप कैसे बनाना है, आप यहाँ पे देखें इन टोटल जितने आपके यहाँ पे ब्लैंक स्पेस हैं और अल्फ़ाबेट हैं इनको आप ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देखें टोटल जो है ये आपके चौबीस हैं, ठीक है, आप देखें चौबीस है। अब ग्रुप कैसे बनेगा, या तो ग्रुप बनेगा छः इंटू चार का बनेगा। छः इंटू चार का मतलब क्या होगा, छः अल्फ़ाबेट होंगे, छः अल्फ़ाबेट के चार ग्रुप, या आपका चार इंटू छः का बन सकता है, या आपका आठ इंटू तीन का बनेगा, या तीन इंटू आठ का, इस तरीके से आप बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ, अगर आठ और तीन का बनाऊँ, आप देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, एक ग्रुप ये बना आठ का, फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक ये बना और तीसरा ये बना। अब आप देखें यही ग्रुप जो हो रहा होगा ना रिपीट हो रहा होगा। अब आप देखें यहाँ पे जो भी प्लेस है उसमें देखें कहीं ना कहीं लेटर समान होगा। आप देखें शुरू में ए है, यहाँ पर भी ए नज़र आ रहा है, यहाँ भी ए नज़र आ रहा है, बीच में देखें डबल बी है, यहाँ डबल बी नज़र आ रहा है, यहाँ डबल बी। अब आप एक जो भी आपका एक ग्रुप है उसे फिल कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंग सारे ग्रुप फिल कर लीजिए। अगर आप इसे फिल करते हैं, ये वाले को फिल करते हैं, तो आप देखेंगे पहला ए ए है, बी बी है और यहाँ पे सी डी आ रहा है और यहाँ पे ई, तो ये आपका सी डी आप यहाँ पे फिल कर लीजिए। अब ये ग्रुप फिल हो गया, यही ग्रुप आपका रिपीट होगा, सारी जगह फिल कर लीजिए। तो यहाँ पे इस ग्रुप को देखते हुए यहाँ पे ए आ जाएगा और यहाँ पे इसके बाद बी आएगा और यहाँ पे ई आ जाएगा। तो यहाँ पे ए होगा, यहाँ आप देखेंगे ई ई, तो आप देखें यही ग्रुप आपका रिपीट हो गया। आप देख सकते हैं सेम ग्रुप रिपीट हो रहा है और आप देखें इसका A B E A E E C D answer होगा। तो आप देखें कौन से ऑप्शन में आपको ऑप्शन नज़र आएगा, सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप किस तरीके से बना सकते थे, चार गुणा छः का भी बना सकते थे। आप देखते एक दो तीन चार एक बन रहा है, फिर एक दो तीन चार इस तरीके से बन रहा है, फिर आप चार चार का बनाते हैं, यहाँ पे आपको दो सीरीज दिखती जो रिपीट हो रही थी, ठीक है। समझ में आ गया किस तरीके से आपको करना है। इन क्वेश्चन की मैंने आपको प्रैक्टिस भी कराई है, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप वहाँ से देख सकते हैं, मैंने बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं, वो भी जो एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है। तो वो क्वेश्चन करने में फ़ायदा भी होता है क्योंकि वही क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ग्रुप बनाया आठ और तीन का और मेरी ये सीरीज आपकी रिपीट होती नजर आई, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया सेकेंड ऑप्शन। इस तरीके से आप कर सकते हैं या आप हर ऑप्शन को पुट करके देख लीजिए, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे देखें इसे आप कैसे करेंगे। एंड को लिखा गया सी एल पी एफ, तो यहाँ पे देखें ए एन डी, एंड को लिखा गया है सी एल पी एफ, ठीक है। यहाँ पे डैश किया तो ये तो आसान हो जाएगा आपके लिए। आप देखें ए से सी हुआ प्लस टू हुआ, डी से एफ हुआ प्लस टू हुआ, एन से एल हुआ माइनस टू हुआ और एन से पी हुआ प्लस टू हुआ। तो आप देख सकते हैं पैटर्न किस तरीके से यहाँ पे दिया गया है। तो एन ओ आर का भी आप देख सकते हैं पी एम क्यू टी है, एन से पी प्लस टू है, आर से टी प्लस टू है, ओ से पहला वाला माइनस टू है और दूसरा वाला प्लस टू है। तो ऐसे ही आप बटका कर लीजिए बी यू टी, तो यहाँ पे आप देखेंगे प्लस टू करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, डी आएगा। यहाँ प्लस टू करेंगे तो वी आ जाएगा बाईस, और यहाँ पे आपका माइनस टू करना है तो आपके पास कितना आएगा एस, यहाँ प्लस टू डब्ल्यू, तो आपका आंसर डी एस डब्ल्यू वी होगा। तो आप देखें कौन से ऑप्शन में डी एस डब्ल्यू वी, तो आपको फोर्थ ऑप्शन में नज़र आएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यह आपका लेटर एनालॉजी का। अब आप इसे देखें, इसे कैसे करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना, आप सबसे पहले देखें अल्फ़ाबेट, जो अल्फ़ाबेट यहाँ है वही अल्फ़ाबेट आपको यहाँ भी नज़र आ रहे हैं। तो यानी कि इन्हीं अल्फ़ाबेट को कहीं ना कहीं आगे पीछे रिवर्स करके लिखा गया है। अब कैसे लिखा गया आप ये देखें, आप यहाँ पे देखेंगे O U T S T A Y. अब पैटर्न देखें तो सबसे पहले ए है, फिर ओ है, फिर एस है, फिर टी है, फिर टी है, यू है, वाई है। तो यहाँ पे देखें जो यहाँ पे लॉजिक है वो क्या है, अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर, यानी कि सबसे पहले ए आता है, फिर उसके बाद ओ, फिर एस, फिर टी। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया, या तो आप कह सकते हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा गया या आप कह सकते हैं अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में लिखा गया। तो लॉजिक यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। इस तरीके से लॉजिक पूछ सकते हैं। तो आप रफली को देख लें, आप पहले खुद से ट्राई करें, फिर देखें क्या है इसका सॉल्यूशन, ठीक है। तब आपको आसान होगा, तब आपको समझ में भी आएगा आपको कितना टाइम लग रहा है। तो यहाँ पे आप देखें सबसे पहले क्या आएगा, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या आएगा, जी आएगा, ठीक है, जी लिख लीजिए, फिर एच आएगा, ठीक है, जी आएगा, एच आएगा, फिर देखें क्या आएगा, फिर एल है, फिर ओ है, फिर आर, फिर यू वाई. तो देखें कौन से ऑप्शन में जी एच एल। अगर आप देखेंगे आधा ही आपने किया ना, जैसे आपको लॉजिक समझ में आ जाता है ना तो उसके बाद ऑप्शन में ज़रूर ध्यान दें, आपको पूरा करने की ज़रूरत नहीं। आपने देखा जी एच एल आया तो एक ही ऑप्शन में जी एच एल है, थर्ड ऑप्शन इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो यहाँ पे क्वेश्चन है select the figure from among the given option that can replace the question mark in the following series. तो यहाँ पे आपको देखना है इसमें जो एक आप एलिमेंट ले लीजिए, एलिमेंट को देखें वो नेक्स्ट फिगर में कहाँ जा रहा है। तो यहाँ पे जैसे मैंने स्टार लिया तो मैं आपको बताऊंगा मैं कैसे करता हूँ। यहाँ पे मैंने स्टार देखा, आप देखेंगे स्टार नेक्स्ट में कहाँ चले गया, बीच में चले गया, ठीक है, नेक्स्ट फिगर में। फिर मैंने यहाँ पे देखा जो लेफ्ट में आपका एलिमेंट है, यहाँ पे ट्राइंगल देखा, इसे देखा ये नेक्स्ट में कहाँ चले गया, फिर से बीच में चले गया। तो मैंने देखा जो भी यहाँ पे लेफ्ट में वो नेक्स्ट फिगर में बीच में जा रहा है। तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे आपका गोला है, ठीक है, फिल किया हुआ, ये नेक्स्ट में कहाँ चले जाएगा, बीच में। तो यानी कि बीच में क्या आना चाहिए, इस टाइप से गोला आना चाहिए। तो आप ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन में आपका ध्यान हमेशा है, पहले ऑप्शन में बीच में गोला है नहीं तो ये होगा नहीं, सेकंड ऑप्शन में नहीं है ये भी नहीं होगा, आप फोर्थ ऑप्शन देखेंगे, फोर्थ ऑप्शन में आपको बीच में गोला नजर आ रहा है, नहीं, तो ये भी नहीं होगा। आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। अब कई लोग कहेंगे कि हम इस एलिमेंट को नहीं देख रहे, हम दूसरे एलिमेंट को देख रहे हैं, तो आप उसे ही देख लीजिए, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। आप देखें बीच में आपका क्या है, ये है, इसे देखें ये कहाँ जा रहा है, तो बीच में आपका ये स्क्वायर है, ये नेक्स्ट में यहाँ चले गया, तो ये स्टार था, नेक्स्ट में कहाँ गया, यहाँ पहुँच गया, ठीक है। तो सेम ये जो ट्राइंगल है ये नेक्स्ट में आपका कहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ पहुँच जाएगा। तो ये आपका ट्राइंगल यहाँ पे आ जाएगा। पहले ऑप्शन में नहीं है ट्राइंगल यहाँ पे, ये नहीं होगा। सेकेंड ऑप्शन हो सकता है, थर्ड ऑप्शन हो सकता है, फोर्थ नहीं होगा। तो आपने देखा, अगर आपने इस एलिमेंट को भी देखा तो दो ऑप्शन आपने एलिमिनेट कर दिए। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन और एक एलिमेंट और देखना पड़ेगा, क्योंकि आपके दो ऑप्शन आ रहे हैं। अब आप यहाँ पे देखिए, अगर आप इसे देखते हैं, ठीक है, इस गोले को, तो ये नेक्स्ट फिगर में यहाँ पहुँच जा रहा है, ठीक है, इस कॉर्नर में यहाँ पहुँच रहा है। फिर उसके बाद इसे देखिए, ये भी आपका यहाँ पहुँच गया, ठीक है, आप देख सकते हैं, इसको आप देखें यहाँ पहुँच गया। तो यहाँ पर जो है ये स्क्वायर है, ये यहाँ पहुँचना चाहिए। तो आप देखें ये स्क्वायर यहाँ पे किस में, तो आप देखें दो और थर्ड को देखेंगे तो यहाँ पर तो नहीं है, इसी में है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। समझ में आ गया। या आप यहाँ पे कोई भी एलिमेंट चेक कर सकते हैं, आप इसे दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, कितना रोटेट कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज, इस तरीके से भी कर से कर सकते हैं। लेकिन मेरे को यहाँ पे जो तरीका है मैंने आपको वो बताया, आप ऐसे करें या कोई भी एलिमेंट देखें तो आपका ये आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यहीं पर जो भी 25 क्वेश्चन थे ये अच्छे क्वेश्चन थे, इसमें आपको टाइम ज़रूर लगा होगा अगर आपने खुद से प्रैक्टिस की होगी, ठीक है। तो आप इसे करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है, लाइक करें, ठीक है, रिस्पॉन्स दें। जितना अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा आगे वीडियो बनाने के लिए भी मन करते रहता है कि बनाना चाहिए। अगर लोग देखेंगे ही नहीं तो फिर वीडियो बनाने का फ़ायदा क्या है, ठीक है। तो आप देखें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। इसकी पीडीएफ मैंने बता दिया है कि आपको मिल जाएगी, लेकिन आपको रिस्पॉन्स देना होगा, तो पीडीएफ उसके बाद मैं देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। तो यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you.